कैसा लगेगा अगर सारे के सारे एमपीज को एक साथ सस्पेंड कर दिया जाए? रिसेंटली एक बहुत बड़ी न्यूज आई है पार्लियामेंट से कि टोटल 78 ऑपोजिशन पार्टी के जो एमपीज हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, इनको सस्पेंड कर दिया गया है। 78 फ्रॉम लोकसभा प्लस राज्यसभा, दोनों मिलाकर इतने सारे एमपीज को एक साथ, ये बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड कहा जाएगा पार्लियामेंट की हिस्ट्री में कि एक साथ इतने सारे एमपीज सस्पेंड कर दिए गए हों। और इन्हें सस्पेंड किया गया है for disruptions in the parliamentary proceedings. सवाल है डिसरप्शन का मतलब क्या होता है और क्यों ऐसी चीजें की जा रही है और क्या है एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के राइट्स। आप ठीक से देखना एक चीज, हमने जिस तरीके की सिस्टम बनाई है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, इसमें हम चाहते हैं कि हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या एमएलएज होते हैं, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो हमारी बात जाकर वहां पार्लियामेंट में रखें। इसलिए हमने उन्हें कुछ प्रिविलेजेस दे रखे हैं, जैसे कि उनके पास जो बोलने की आज़ादी है, right to freedom of speech and expression, वो एक नॉर्मल सिटीजन से बहुत अलग है। नॉर्मल सिटीजन्स एक लेवल तक कुछ चीजें बोल सकता है, लेकिन उसके बाद शायद वो ना बोल पाए, उसके ऊपर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लग जाते हैं। लेकिन वही चीज अगर हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के साथ देखें, उनके पास बहुत ज्यादा वास्ट राइट है freedom of speech and expression का। वो कुछ भी बोल सकते हैं और जो भी वो बोलते हैं उसके अगेंस्ट आप कोर्ट में केस नहीं कर सकते हो कि इन्होंने ऐसा कुछ बोला है। तो बोलने की पूरी आजादी है, ऑब्वियसली आप कोई अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज यूज नहीं करोगे, लेकिन एटलीस्ट बोलने की वो आजादी तो है। और ये आजादी हमने खुद उन्हें दी है in the institution because they are representatives. तो ये पावर उस इंडिविजुअल की नहीं है, उनकी जो अथॉरिटी है, जो अथॉरिटी है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की, उस अथॉरिटी की वो पावर है। अब कई बार क्या होता है, इस अथॉरिटी का मिसयूज भी किया जा सकता है। उसी मिसयूज को हम कहते हैं डिसरप्शन। यानी सब चीजें चल रही है, ठीक से काम चल रहा हो, बीच में एक कोई खड़ा होता है, जोर जोर से चिल्लाने लगता है, बोलेगा कि कोई काम नहीं चलेगा जब तक मेरी बात नहीं सुनी जाएगी। इसको कहेंगे डिसरप्शन। आपने सारी चीजों को डिसरप्ट कर दिया जो भी काम चल रहा था, ताकि आपकी बात सुनी जाए। अब थोड़ा अगर हम डिटेल में समझें कि ऐसे डिसरप्शन हो क्यों रहे हैं। अगर हम ऑपोजिशन पार्टी के मेंबर्स से पूछें, उनका कहना है कि सर हमें टाइम ही नहीं मिलता है, हमें स्पीकर साहब या चेयरमैन साहब टाइम ही नहीं देते हैं कि हम बोलें, अपनी बात रखें। तो उनकी साइड से ये पहला आर्ग्यूमेंट निकल के आता है। दूसरी साइड जिसमें काफी पॉलिटिक्स इन्वॉल्व है, वो ये कहता है कि गवर्नमेंट आज के टाइम पे जो बनी है सेंटर में, उनके पास एब्सोल्यूट मेजॉरिटी है, एकदम अच्छी मेजॉरिटी है, तो उन्हें एक्चुअली ऑपोजिशन की कोई खास जरूरत है नहीं। तो कई बार ऑपोजिशन पार्टी के मेंबर्स कहते हैं कि हमें साइडलाइन किया जाता है, हमसे पूछा भी नहीं जाता, हमें बोलने भी नहीं दिया जाता। Because government has comfortable majority, government अपने अपने मैटर्स पे ही फोकस करती है और तुरंत वोटिंग हो जाती है, वही जीत जाते हैं। तो हमारी बात सुनती ही नहीं, कोई सुनेगा नहीं तो क्या करें? जब कोई सुन ही नहीं रहा तो डिसरप्ट ना करें तो और क्या तरीका है?
ऐसा ये लोग कहते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि ऑपोजिशन पार्टी के मेंबर्स कुछ बातें कहते हैं, कुछ क्रिटिसिज्म करते हैं, कुछ क्वेश्चंस गवर्नमेंट से पूछते हैं, पर कई बार उनका कहना है कि गवर्नमेंट से कोई रिस्पॉन्स ही नहीं आता सर, कोई रिस्पॉन्स नहीं आता, गवर्नमेंट ऐसे ही मजाक में ले लेती है। कई बार ऑपोजिशन पार्टी वाले कहते हैं कि ये लोग रिटेलिएट करने लग जाते हैं कि हमने ऐसा कैसा बोल दिया, और उनका रिटेलिएशन का जवाब ये लोग रिटेलिएशन से देना चाहते हैं। तो इनके लिए कई बार डिसरप्शन एक टूल बन जाता है, एक मीडियम बन जाता है जिससे वो अपनी बात कह सकें। अब इंटरेस्टिंग बात इसमें यह है कि जहां तक इतनी बातें हैं, हमें लग रहा है कि ऑपोजिशन पार्टी वाले सही कह रहे हैं कि हाँ भाई ऑप्शन होना चाहिए बोलने के लिए और क्या ही करेंगे, लेकिन इसकी दूसरी साइड भी है। दूसरी साइड यह है कि कोई पॉलिटिशियन हमेशा ये नहीं चाहेगा कि उसके ऊपर थोड़ा सा अटेंशन बने, हर कोई चाहता है भाई। तो पॉलिटिशियंस कई बार अपने ऊपर फोकस आए, अटेंशन मिले, पब्लिसिटी हो, इसके लिए भी डिसरप्शन करते हैं कि उनको कोई शायद देख ना रहा हो, एक दिन हंगामा कर दिया, पूरे इंडिया में न्यूज चल रही है, दुनिया भर में न्यूज चल रही है, ब्रेकिंग न्यूज। तो इंटेंशनली जो डिसरप्शन किया जाता है ये बहुत ही गलत है। तो पार्लियामेंट का अगर प्रोसीडिंग में ऐसे कोई भी ऐसे बीच बीच में रोक देगा, डिसरप्ट कर देगा, कैसे पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग चलेगी? और साथ साथ क्या होता है, अगर किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने ऐसा कुछ डिसरप्शन कर दिया ऑपोजिशन पार्टी के और इसे गलत इंटेंशन से, तो ऑब्वियसली बात है जो पार्टी पावर में है या फिर जो बाकी के लोग हैं वो लोग चाहेंगे कि सर इन्हें सस्पेंड करो। अगर इनको सस्पेंड करने में डिले हुआ, जो कि यूजुअली देखा जाता है, जल्दी एक्शन नहीं होती, अगर स्पीकर ने जल्दी से इन्हें सस्पेंड नहीं किया तो ये बाकी के मेंबर्स चिढ़ जाएंगे और कहेंगे कि अब हम भी नहीं चलने देंगे। तो इसका मतलब ओवरऑल पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग रुक जाएगी इन सब इश्यूज की वजह से। ये रीजन है जिसकी वजह से ये मामला हो रहा है। अब इससे एक बात तो समझ में आती है कि यहां इंटेंशन बड़ा मैटर करता है। इसी को हम कह सकते हैं disruption versus creative disruption. Disruption होगा कि आपने जानबूझ के किया, अटेंशन के लिए किया, बिगाड़ने के लिए किया, तो ये डिसरप्शन हो गया। क्रिएटिव डिसरप्शन का मतलब है आपका इंटेंशन अच्छा है, कोई आपकी बात सुन नहीं रहा, तो एक इनोवेटिव मेथड आपने चुनी कि आप डिसरप्ट करो ताकि आपकी बात सुनी जाए। अगर पूरी पार्लियामेंट कोर इश्यूज पे फोकस करने की जगह फालतू आर्ग्यूमेंट्स कर रही है, तो कोर इश्यूज पे फोकस आए, इसके लिए आपने एक अनकन्वेंशनल तरीका चुना है, तो उसे हम क्रिएटिव डिसरप्शन कह सकते हैं। बट द पॉइंट इज, जब लोग डिसरप्शन कर रहे हैं फॉर पॉलिटिकल पर्पस, तो वहां बात आ जाती है क्या उन्हें सस्पेंड किया जाए या नहीं। अब ऐसे सस्पेंशन को लेकर क्या रूल्स हमारे यहां बने हुए हैं? आज के टाइम पे पार्लियामेंट में ऐसा है कि अगर आपको सस्पेंड किया गया तो मैक्सिमम उसका ड्यूरेशन कुछ भी हो सकता है, दो दिन, दो दिन, चार दिन, पांच दिन भी हो सकता है। और जितना सेशन लंबा है, लोकसभा का सेशन है मान लो आ, अगले महीने तक चल रहा है, पूरे सेशन के लिए भी आपको हम सस्पेंड कर सकते हैं। अब दूसरी चीज, जब आप सस्पेंड हुए इसका मतलब क्या हुआ?
आपको एंट्री नहीं मिलेगी। जो चैम्बर होता है चैम्बर में एंट्री नहीं मिलेगी। जो कमिटीज वगैरह बनी है, अगर आप कमिटी के मेंबर भी होंगे तब भी आप उस कमिटी में एंटर नहीं कर पाओगे, वहां अटेंडेंस आपका लगेगा नहीं। तो यहां से तो पहले हटा दिया। दूसरा, एज अ पार्लियामेंटेरियन आपके कुछ राइट्स हैं, जैसे कि राइट टू इशू नोटिस। आप गवर्नमेंट को नोटिस इशू करते हो, स्पीकर को नोटिस भेजते हो, कुछ क्वेश्चन पूछना है तो क्वेश्चन पूछोगे, आपको उसका रिप्लाई मिलना ये भी आपका राइट है। तो ये एज अ पार्लियामेंटेरियन है, लेकिन जब आप सस्पेंड हुए ये तीनों के तीनों राइट्स आपसे चले गए। तीसरा, आप लोग देखो आर्टिकल 122 काफी अच्छे से मेंशन करता है कि जो कोर्ट है आपका judiciary, high court, supreme court, ये ऐसी पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स के अंदर कभी इंटरवीन नहीं कर पाता। क्लियरली कहता है कि पार्लियामेंट में जो भी मैटर हो रहा है कोर्ट उसके अंदर नहीं आएगा, क्योंकि हमें सेपरेशन ऑफ पावर भी मेंटेन करना है। लेकिन एक चीज है, अगर कहीं प्रोसीडिंग में गलत है, मतलब कोई गलत प्रोसीजर फॉलो की है, वैसे टाइम पे कोर्ट इंटरवीन कर सकता है। So when it comes to procedural affairs और procedural matters court can intervene. लेकिन सब्सटैंटिवली जो हो रहा है, कोई झगड़ा कर रहा है, स्पीकर ने सस्पेंड किया और डिसरप्शन था इसलिए किया, तो कोर्ट खासा कुछ कर नहीं पाएगा ऐसे मामलों में। अब आप कहोगे सर सस्पेंशन तो हो रहा है, लेकिन ये करता कौन है सस्पेंड? तो जो हाउस का इंचार्ज है, यानी लोकसभा में स्पीकर और राज्यसभा के अंदर जो चेयरमैन है, इनके पास ये पावर है कि ये किसी को भी सस्पेंड कर सकते हैं। और मकसद है साफ कि उनको पार्लियामेंट की स्मूथ फंक्शनिंग इंश्योर करनी है, एक डेकोरम, एक ऑर्डर मेंटेन हो, इस पर इनको फोकस करना होता है, क्योंकि they are the incharge of this particular house. तो इन्हें यह करना ही है। अगर हम लोकसभा या राज्यसभा के रूल्स देखें, वहां पर क्लियरली मेंशन्ड है, अगर किसी पर्सन का बिहेवियर इस तरीके का है और वो भी परसिस्टेंट है, तो उसको वो जो स्पीकर है या फिर जो चेयरमैन है, वो नाम उनका लेकर उन्हें सस्पेंड तुरंत कर सकते हैं। उस पर्सन को डायरेक्टली विड्रॉ किया जा सकता है वहां से फोर्सिबली, अगर वो जा नहीं रहा तो फोर्सिबली भी किया जाएगा। कई बार अगर आप बहुत ही कुछ गंदे कमेंट करते हो, कोई सीवियर चार्जेस आपके ऊपर है, तो आपका ऑटोमेटिक सस्पेंशन हो रहा है, ऐसा भी माना जाता है इन रूल्स के अनुसार। तो ओवरऑल इशू देखकर तो समझ में आता है कि ऐसा नहीं है कि इसकी कोई एक ही साइड है कि ऑपोजिशन के साथ गलत हो रहा है, इसकी दोनों साइड्स है। ऑपोजिशन पार्टी के मेंबर्स को ये चीज समझने की और बैलेंस आउट करने की जरूरत है कि वो पहले तो कंस्ट्रक्टिवली क्रिटिसाइज करें, अपना काम कंस्ट्रक्टिवली करें, साथ साथ वो जो कोर इश्यूज है उनके ऊपर फोकस करें, उसके लिए जो करना पड़े वो करें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इंटेंशनली पब्लिसिटी के लिए डिसरप्शन करें। तो ये बैलेंस करने वाली चीज है जो ऑपोजिशन पार्टी के मेंबर्स को करना पड़ेगा। बाकी और कोई अपडेट इसके ऊपर आता है, क्या कोर्ट में मामला जाता है, कुछ भी होता है तो हम फिर कभी किसी वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए thank you so much for watching.